हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का दिल से स्वागत करती हूं और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और एक शिक्षित व्यक्ति बनकर, एक सभ्य व्यक्ति बनकर समाज का उद्धार करेंगे, ऐसी आशाएं हैं। क्योंकि हम पढ़ रहे हैं हमारी कक्षा बारहवीं, जी हाँ, BIHAR BOARD दिगंत भाग दो पाठ्य पुस्तक से गद्य खंड का अंतिम पाठ शिक्षा, जो कि लिखा है जे कृष्णमूर्ति जी ने। और इस Video में हम करने वाले हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न। बिल्कुल सही सुना है आपने, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि हर एक परीक्षाओं में अहम भूमिका निभाते हैं और इन क्वेश्चंस में अर्थात इन प्रश्नों में उत्तर देने की जिम्मेदारी है आपकी। अब परीक्षा है आपकी, मैंने तो अपना काम कर दिया है, अब आपकी बारी है। चलिए आप चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है? का जद कृष्णमूर्ति, खा जिद्दू कृष्णमूर्ति, गा जिद्द कृष्णमूर्ति या घा सज्जद कृष्णमूर्ति। जल्दी बताइए। बी मींस खा आपको लग रहा है जिद्दू कृष्णमूर्ति, मुझे भी यही है पता, तो आपका जवाब एकदम सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जहां भय है वहां मेधा नहीं हो सकती, किस पठित पाठ की उक्ति है? जहां भय है वहां मेधा नहीं हो सकती, कौन से पाठ की है पंक्ति? पंक्ति का है अर्धनारीश्वर, खा है ओ सदा नीरा, गा है सिपाही की मां और घा है शिक्षा। तो इसका सही जवाब है शिक्षा। Very good. अगला, लीड वेटर की नजर में जे कृष्णमूर्ति क्या थे? का है राज्य शिक्षक, खा देश शिक्षक, गा विश्व शिक्षक या घा गांव के शिक्षक। जे कृष्ण कृष्णमूर्ति जी को कौन सा शिक्षक माना है इन्होंने? तो इन्होंने माना है विश्व शिक्षक। कितनी बड़ी बात है। और शिक्षक मतलब जो शिक्षा से भली भांति हमारा परिचय करवा सके, अर्थात जो हमा हमें अपने आप से मिला सके, जो हमारे अंदर मानवीयता की भावना को विकसित कर सके, जो हमारे अंदर स्वतंत्रता के भाव से प्रश्न पूछने की उत्कंठा या जिज्ञासा का विकास कर सके, शिक्षक। ठीक है। और शिक्षा का कार्य है कि हम स्वतंत्र रूप से अपने विचारों को व्यक्त कर सकें, माहौल ऐसा हो जहां भय ना हो। ठीक है, तो इनको विश्व शिक्षक कहा जाता है। जे कृष्णमूर्ति का जन्म कहां हुआ था, कौन से प्रदेश में?
का उत्तर प्रदेश में, खा आंध्र प्रदेश में, ग मध्य प्रदेश में या फिर घ कर्नाटक में। सोचने की जरूरत है थोड़ी। यहां पर मैं एक तीन सेकंड आपका वेट कर रही हूं। नहीं है पता? किसको पता है? उत्तर ख आंध्र प्रदेश। हाँ, अगला, मां की मृत्यु के समय जे कृष्णमूर्ति कितने वर्ष के थे? का दस वर्ष, ख बारह वर्ष, ग पंद्रह वर्ष या घ बीस वर्ष। जब जे कृष्णमूर्ति जी की मां का निधन हुआ था तब वे कितने वर्ष के थे? दस, बारह, पंद्रह या बीस वर्ष। तो वे थे मात्र दस वर्ष के। छोटा सा बच्चा होता है दस वर्ष का, बालक, अबोध भी कह सकते हैं, जिसको दुनियादारी की कोई समझ नहीं होती। और माँ का साया उठ जाना एक बच्चे के लिए बहुत दुखद दुर्घटना है या घटना है या बात है, क्योंकि माँ हमें पल पल जीवन के रास्ते में चलना सिखाती है। क्या कहें माँ का बखान क्या करें, क्योंकि वो बखान करना भी हमें माँ से ही मिला है। जे कृष्णमूर्ति की शिक्षा कृति क्या है, अर्थात किस विधा में लिखा गया है? जे कृष्णमूर्ति का जो हमने अभी पढ़ा ना शिक्षा, वो क्या है? विधा, हिंदी साहित्य में कौन सी विधा? का संभाषण, खा निबंध, गा संस्मरण या घा एकांकी। क्या है ये? संभाषण याद है आपको? वाओ, बहुत बढ़िया। तो संभाषण है बेटा ये। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेधा कहां नहीं हो सकती है? मेधा क्या है? मेधा शक्ति क्या है? जहां स्वतंत्रता पूर्वक हम अपने विचारों को व्यक्त कर सकें, जहां भय ना हो। तो मेधा कहां नहीं हो सकती? का जहां स्वतंत्रता हो, खा जहां भय हो, गा जहां अनुशासनहीनता हो, या फिर घा इनमें से कोई नहीं। तो जहां स्वतंत्रता हो, जहां भय हो, जहां अनुशासनहीनता हो या इनमें से कोई नहीं, तो मेधा नहीं हो सकती जहां भय हो। जहां भय का वातावरण रहेगा वहां एक बालक का विकास नहीं हो पाएगा, उसकी मेधावी जो शक्ति है वो पूर्ण रूप से दब जाएगी। ठीक, लेखक के अनुसार कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने से कहीं ज्यादा कठिन क्या है? बहुत सारी परीक्षाएं उत्तीर्ण कर ली, ये डिग्री वो डिग्री और बहुत सारी उपाधियां भी मिल गई, लेकिन उन्होंने कहा है कि कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने से कहीं ज्यादा कठिन क्या है? पढ़ा था हमने। विकल्प हैं जीवन में उन्नति करना, खा है जीवन खुशी पूर्वक व्यतीत करना, गा है जीवन को समझना, घा है इनमें से कोई नहीं। तो मात्र कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेना ही शिक्षा नहीं है, शिक्षा है जीवन को समझना। गा लग रहा है आपको? हाँ बिल्कुल, जीवन को समझना ही शिक्षा है। बचपन में किस वातावरण में रहना आवश्यक है? का स्वतंत्र, खा अनुशासित, गा दायित्वपूर्ण या घा इनमें से कोई नहीं। तो स्वतंत्र वातावरण में ही बच्चे की या बच्चे के व्यक्तित्व का विकास हो पाता है, मेधावी शक्ति रह पाती है, तो स्वतंत्र। जे कृष्णमूर्ति के अनुसार मानव के विचारों को, उसके संबंधों तथा उसके प्रेम को कौन नष्ट कर देता है? कौन कौन है जो उसके विचारों को, संबंधों को और प्रेम को नष्ट कर देता है? कौन है ये भयंकर भाई? हैं, ऐसा भयंकर सा, खतरनाक सा है, कौन है ये ऐसा भयंकर सा? बताइए, लग रहा है भयंकर? कौन है ये? का है उत्साह, खा है नाराजगी, गा है खुशी या घा भय। तो भय है जो संबंधों को, प्रेम को और विचारों को नष्ट कर देता है। बिल्कुल। जे कृष्णमूर्ति के अनुसार संपूर्ण विश्व किस ओर अग्रसर है? का है विकास की ओर, खा है नाश की ओर, गा है प्रतिस्पर्धा की ओर या घा इनमें से कोई नहीं। तो संपूर्ण विश्व नाश की ओर, क्योंकि ना तो वो समझ रहा है, ना शिक्षित सही रूप से हो रहा है। साम्यवाद किससे लड़ रहा है? आया था बहुत अच्छे से, यदि आपने सुना है, प्रीवियस Video में देखा है, समझा है, तो इसका उत्तर भी आप तुरंत दे सकते हैं। का है साम्यवाद किससे लड़ रहा है? समाजवाद से, खा पूंजीपति से, गा सत्तावादी से या इनमें से कोई नहीं। तो साम्यवाद लड़ रहा है पूंजीपति से।
जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ? का 12 मई सन उन्नीस सौ, सॉरी, का है 12 मई सन अठारह सौ पंचानवे को, खा 18 जून सन अठारह सौ बानवे को, गा है 23 मई सन अठारह सौ अट्ठानवे को, या फिर घा 15 अगस्त सन 1902 को। बताओ किसको याद है? जन्म कब हुआ था? उनका जन्म हुआ था 12 मई सन अठारह सौ पंचानवे। जे कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? ठीक है, कभी इस तरह से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि जे कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा कथन असत्य है। तो यहां पर पूछा गया है सही है, मतलब एक सही होगा बाकी तीनों गलत होंगे। का है वे प्रायः लिखते थे, खा वे उपन्यासकार थे, वे गा है वे प्रसिद्ध नाटककार थे, घा है वे प्रायः बोलते थे, संभाषण करते थे। बिल्कुल यही कथन सही है कि वे प्रायः बोलते थे, संभाषण करते थे। यदि सामने कोई उनसे प्रश्न पूछे, उनकी जिज्ञासाओं को शांत करते थे, तर्क सहित तथ्यों के साथ उसकी जिज्ञासा को शांत करना ये उनके लिए था, इसलिए उनको विश्व शिक्षक भी कहा जाता है। शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? का महात्मा गांधी जी, खा विनोबा भावे जी, गा जगदीश चंद्र माथुर जी या जे कृष्णमूर्ति। तो जे कृष्णमूर्ति। जे कृष्णमूर्ति का जन्म किस राज्य में हुआ था? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या उड़ीसा? तो आंध्र प्रदेश में। साधारणतया सुरक्षा में जीने का क्या अर्थ है? सुरक्षा में जीने का अर्थ, यस, बहुत अच्छा प्रश्न है। ठीक है, सुरक्षा में जीने का अर्थ क्या है? का भय में जीना, खा खुशी में जीना, गा लोभ में जीना या घा लाभ में जीना। तो सुरक्षा में जीने का अर्थ होता है भय में जीना, तो इसका विरोध हमें करना होगा, निर्भयता के साथ स्वतंत्र रूप से जीना होगा। और यहां पर आप इसका कुछ अलग अर्थ मत ले लेना कि हम किसी से डरेंगे नहीं, किसी की उद्दंडता शामिल नहीं करनी है। स्वतंत्रता मतलब उद्दंडता कतई नहीं है बेटा, ठीक है। संपूर्ण विश्व किधर अग्रसर हो रहा है? तो नाश की ओर, ठीक है, नाश। निर्भयतापूर्ण वातावरण निर्माण करने का कार्य कैसा है? निर्भयतापूर्ण वातावरण बड़ा कठिन है, आसान है। अच्छा, यहां पर एक और बात बता दूं मैं कि ये जो है वो नाश, ठीक है, तो संपूर्ण विश्व किधर अग्रसर है? का है नाश की ओर, खा है विकास की ओर, गा है निर्माण की ओर, तो नाश की ओर है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निर्भयता पूर्ण वातावरण निर्माण करने का कार्य कैसा है? बड़ा कठिन है। निर्भयता पूर्ण वातावरण कैसे निर्माण किया जाए, बड़ा कठिन है। खा बड़ा आसान है, गा श्रम युक्त है, घा बेकार है। तो निर्भयतापूर्ण वातावरण का निर्माण करना आसान नहीं है। हाँ, मतलब क्या है? कठिन है। आप विद्यालय क्यों जाते हैं? का शिक्षा प्राप्ति के लिए, खा नौकरी के लिए, गा खेल प्रशिक्षण के लिए या घा पढ़ाने के लिए। तो हम शिक्षा जाते हैं, विद्यालय जाते हैं शिक्षा प्राप्ति के लिए। आशा करती हूँ हर एक प्रश्न को ध्यानपूर्वक सुना है और भी कई तरह के प्रश्न यदि आपके समक्ष आ गए शिक्षा पाठ से संबंधित तो आप बहुत ही सूझबूझ के साथ सोच समझकर उनका उत्तर लिख कर आओगे। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ध्यानपूर्वक इसी तरह से देखते रहिए, सुनते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय बाय। हाँ, एक और बात, गद्य हमारा समाप्त हो चुका है, गद्य खंड, और अगले Video में हम मिलेंगे काव्य खंड के साथ। तो मैं प्रतीक्षा में रहूंगी। Bye, thank you so much.